नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM, मैं हूं आपके साथ सिमरन। 18वीं लोकसभा का पहला संसद सत्र संपन्न हो चुका है। पहला सत्र काफी हंगामेदार और जोरदार था। इसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही की ओर से अपनी अपनी बात रखी गई। इस 18वीं लोकसभा के पहले सत्र में विपक्ष पिछले दो कार्यकालों से बिल्कुल अलग दिखा। इसकी वजह भी थी क्योंकि पिछले दो कार्यकालों में विपक्ष एक कमजोर स्थिति में था, लिहाजा सत्ता पक्ष पूरी तरह से हावी रहा और अपनी मनमर्जी चलाता रहा। लेकिन इस बार हालात पूरी तरह से अलग दिखे क्योंकि इस बार विपक्ष एक मजबूत स्थिति में है। यही कारण है कि इस बार विपक्ष किसी बात को लेकर डरा या दबा नहीं, बल्कि हर मुद्दे पर अपनी बात को पूरी ताकत से रखा और सरकार के झूठे दावों का बड़ा विरोध किया। हालांकि इस बार फिर राष्ट्रपति का अभिभाषण एक सरकारी भाषण की तरह ही रहा, जिसको सुनकर यही लगा कि ये देश की महामहिम का अभिभाषण नहीं बल्कि सरकार की उपलब्धियों व योजनाओं का घोषणा पत्र है। वैसे ये कोई पहली बार नहीं था, पिछले दो कार्यकालों में भी ऐसा ही होता रहा है। इसके बाद जब राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा हुई तो सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही की ओर से जबरदस्त बहस देखने को मिली। एक और विपक्ष जहां जनता के मुद्दों को और नीट जैसे मामलों पर चर्चा के लिए अपील करता रहा, तो वहीं दूसरी तरफ सत्ता पक्ष ऐसे सभी मुद्दों से पूरी तरह से बचता नजर आया। हालांकि लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी का पहला भाषण काफी जोरदार रहा। इस दौरान सत्ता पक्ष लगातार हंगामा करता रहा। इतना ही नहीं, राहुल गांधी के भाषण के दौरान एनडीए सरकार के कई मंत्रियों ने बीच में ही टोका-टाकी की। लेकिन हैरानी तो तब हो गई जब खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के भाषण के दौरान दो बार बीच में खड़े होकर हस्तक्षेप करते और आपत्ति जताते दिखे। ये संभवतः पहला मौका होगा जब नेता प्रतिपक्ष के भाषण के दौरान खुद प्रधानमंत्री ने खड़े होकर आपत्ति जताई हो। कुल मिलाकर राहुल गांधी का भाषण काफी चर्चा में बना रहा। जब वो नेता सदन PMModi ने अपना भाषण दिया तो उनके भाषण में वो गंभीरता देखने को नहीं मिली जो एक प्रधानमंत्री के भाषण में होनी चाहिए। PMModi का भाषण किसी पीएम के भाषण की तरह कम बल्कि सत्ता पक्ष के एक सामान्य नेता का भाषण ज्यादा लग रहा था। यही वजह रही कि राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव को लेकर हुई चर्चा ने नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के भाषण और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उत्तर से साफ है कि चुनाव के एक महीने बाद भी दोनों पक्ष चुनावी मानसिकता से नहीं उबर पाए हैं। अन्य वक्ता भी इस सोच से मुक्त नहीं दिखे। हालांकि राहुल गांधी ने जनता से जुड़े मुद्दे जरूर उठाए, लेकिन सत्ता पक्ष या प्रधानमंत्री मोदी की ओर से उन पर कोई सही उत्तर या जवाब नहीं दिए गए। दो लोकसभाओं और 10 साल के बाद इस बार विपक्ष को नेता प्रतिपक्ष का पद मिला, जिस पर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी आसीन हुए। राहुल गांधी के रूप में 10 साल बाद सदन को नेता प्रतिपक्ष मिला। ऐसे में राहुल गांधी का नेता प्रतिपक्ष के रूप में ये पहला भाषण था।
धन्यवाद प्रस्ताव पर एक जुलाई को राहुल गांधी ने लगभग डेढ़ घंटे से भी लंबा भाषण दिया, जिसकी काफी ज्यादा चर्चा है। इस पूरे भाषण में राहुल की राजनीतिक समझ, भाषा शैली और आत्मविश्वास में काफी सुधार दिखा। अपने जोरदार भाषण में राहुल गांधी ने जनता से जुड़े कई मुद्दे उठाए। राहुल गांधी ने साल भर से भी ज्यादा समय से जाति हिंसा की आग में जल रहे मणिपुर से लेकर 24 लाख छात्रों के भविष्य से जुड़े नीट समेत जनहित के कई मुद्दे भी उठाए। उन्होंने पेपर लीक और छात्रों के भविष्य से जुड़ा मुद्दा पूरे जोर शोर के साथ उठाया। दरअसल संसद सत्र के शुरू से ही नीट व पेपर लीक मामले पर विपक्ष चर्चा की लगातार मांग कर रहा, लेकिन सत्ता पक्ष इसके लिए तैयार ही नहीं हुआ। विपक्ष की ओर से राहुल गांधी ने यहां तक कहा कि राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के बाद एक दिन नीट पर चर्चा के लिए रखा रख लिया जाए। राहुल गांधी का कहना था कि नीट पर चर्चा इसलिए बहुत जरूरी है ताकि छात्रों और युवाओं में ये संदेश जाए कि संसद उनके लिए सोच रहा है, संसद को उनके भविष्य की चर्चा चिंता है। विपक्ष पहले दिन से अंतिम दिन तक इस पर चर्चा की मांग करता रहा। राहुल गांधी ने नीट पर चर्चा के लिए प्रधानमंत्री मोदी को पत्र में लिखा, लेकिन सत्ता पक्ष इस मुद्दे पर चर्चा के लिए किसी भी कीमत पर तैयार नहीं हुआ। अपने लंबे भाषण में राहुल गांधी ने सरकार और बीजेपी पर जमकर निशाना तो साधा ही, साथ ही किसानों, महंगाई, तानाशाही और अग्निवीर योजना जैसे जनहित से जुड़े कई मुद्दों को भी उठाया। इस दौरान राहुल गांधी ने भाजपा पर खुद को हिंदू कहकर हिंसा फैलाने का आरोप लगाया। राहुल के इस बयान को सत्ता पक्ष ने हिंदू समाज से जोड़कर उन्हें घेरने का भी प्रयास किया। हालांकि राहुल ने साफ कहा कि नरेंद्र मोदी हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी हिंदू समाज नहीं है। उन्होंने ये बात सिर्फ बीजेपी के लिए कही। हालांकि काफी विवाद के बाद राहुल गांधी के भाषण के कई हिस्सों को हटा भी दिया गया। इसको लेकर कांग्रेस सांसद ने आपत्ति भी जताई और स्पीकर ओम बिरला को पत्र भी लिखा, लेकिन फिलहाल उनकी सुनवाई नहीं हुई। राहुल गांधी ने अपने भाषण में मणिपुर हिंसा का जिक्र भी काफी प्रमुखता से किया। राहुल ने तो अपने भाषण में जनहित के कई मुद्दों को उठाया और सरकार को घेरते हुए उससे सवाल किए। ऐसे में उम्मीद थी कि नेता सदन PMModi राहुल के इन सवालों का जवाब देंगे, लेकिन PMModi जब भाषण के लिए आए तो उन्होंने राहुल के जनता के मुद्दे से जुड़े सवालों पर जवाब देने की बजाय अपने पूरे भाषण को एक राजनीतिक भाषण बना दिया और एक ऐसा स्पीच दे डाला जो किसी प्रधानमंत्री का कम, भाजपा के एक सामान्य नेता का भाषण ज्यादा लग रहा था, जो बचकानी बयानबाजी करते हुए सिर्फ विपक्ष का उपहास उड़ाकर असल मुद्दों पर जवाब देने से बचता दिखा। सदन के नेता के रूप में PMModi ने 2 जुलाई को चर्चा का लगभग ढाई घंटे लंबा उत्तर दिया, लेकिन सवालों का जवाब देने के बजाय बालक बुद्धि से जुड़े किस्से कहानियों के जरिए नाम लिए बिना ही नेता प्रतिपक्ष पर कटाक्ष करना उनके एजेंडे में सबसे ऊपर रहा, जो दर्शाता है कि पीएम के भाषण का स्तर क्या रहा। इतना ही नहीं, राहुल गांधी ने अपने भाषण में मणिपुर का जिक्र प्रमुखता से किया था, लेकिन PMModi ने अपने पूरे भाषण में मणिपुर का कहीं जिक्र ही नहीं किया। वो पूरी तरह से मणिपुर मुद्दे पर बचते नजर आए। तो वहीं नीट और पेपर लीक मामले पर भी उन्होंने इस तरह से जवाब नहीं दिया जैसा एक प्रधानमंत्री से अपेक्षा थे। उन्होंने उल्टा विपक्ष पर इस मामले पर राजनीति करने का आरोप लगा दिया। कुछ ऐसा ही हाल पीएम के भाषण का राजस्थान में भी रहा। जाहिर है कि 18वीं लोकसभा के पहले सदन में जो माहौल देखने को नहीं मिला वो सत्ता पक्ष और विपक्ष से अपेक्षित था। चुनाव परिणामों से हार जीत का फैसला हो जाने के बाद भी सत्ता पक्ष और विपक्ष परस्पर शक्ति परीक्षा का कोई मौका चूकते नहीं दिख रहे हैं। नई लोकसभा का पहला सत्र इसका प्रमाण रहा। सत्र के दौरान ऐसा लगा कि दोनों पक्ष चुनाव प्रचार की मानसिकता से बाहर नहीं निकल पाए हैं या फिर इसी साल अक्टूबर में होने वाले हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड तथा अगले साल फरवरी में होने वाले दिल्ली और बिहार विधानसभा चुनावों की तैयारी में जुट गए हैं। लोकसभा में धन्यवाद प्रस्ताव पर लगभग 18 घंटे की चर्चा देश समाज के सरोकारों से परे दोनों पक्षों के राजनीतिक निहितार्थों का पर केंद्रित रही, जो संसदीय लोकतंत्र के लिए शुभ नहीं है। नई लोकसभा के पहले ही सत्र में सत्ता पक्ष और विपक्ष ने एक दूसरे के प्रति अपेक्षापूर्ण व्यवहार दिखाया। इससे आशंकाएं गहराने लगी कि संसद कहीं और पाँच साल दलों और नेताओं की कटुता और राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं की बंधक को नहीं बनी रहेगी। राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्र सरकार तैयार करती है, स्वाभाविक ही उसमें सरकार की उपलब्धियों और आगामी योजनाओं का गुणगान होता है, पर दलों और उनके सांसदों से अपेक्षा की जा सकती है कि वे उस पर चर्चा करते हुए भी देश समाज के समक्ष मौजूद ज्वलंत मुद्दों से मुंह ना छुराएं। लेकिन सत्ता पक्ष विपक्ष द्वारा उठाए गए प्रश्नों का जवाब देने की बजाय सिर्फ उपहास करने और विपक्ष पर ही सवाल उठाने में मशगूल रहा। ऐसे में सात दिन चला लोकसभा का पहला सत्र संसदीय लोकतंत्र के लिए चिंताजनक संकेत है। वहीं दूसरी ओर अठारहवीं लोकसभा का पहला संसद सत्र पूरा हो जाने के बाद भी डिप्टी स्पीकर को लेकर के सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच जंग जारी है। विपक्ष डिप्टी स्पीकर के पद की मांग कर रहा है, जो कि गलत भी नहीं है, क्योंकि मोदी काल को हटा दें तो लंबे अरसे से लोकसभा में डिप्टी स्पीकर पद विपक्ष को देने की भी परंपरा रही है। हालांकि सोलहवीं लोकसभा में सत्ताधारी भाजपा ने ये पद अपने मित्र दल AIADMK को दिया था। तो वहीं सत्रहवीं लोकसभा में ये संवैधानिक पद खाली ही रहा गया। इस बार जब भाजपा ने ओम बिरला को ही स्पीकर बनाना पसंद किया तो डिप्यूटी स्पीकर पद पर भी अभी तक खामोशी है। विपक्ष ने साफ कहा है कि अगर उसे परंपरा के अनुरूप डिप्टी स्पीकर पद नहीं मिला तो वो अयोध्या से सीधे अवधेश प्रसाद को ही उम्मीदवार बनाएगा। हालांकि सत्ता पक्ष की ओर से अब तक इस बारे में कोई जानकारी जो है वो सामने नहीं आई है। अब देखना होगा कि आगे क्या होता है। फिलहाल अठारहवीं लोकसभा के पहले सत्र में विपक्ष ने जहां अपने मजबूत होने के संकेत दे दिए हैं और ये दिखा दिया है कि पांच साल जो हैं वो पिछले दस साल से काफी अलग होंगे, क्योंकि इस बार सत्ता पक्ष अपनी मनमानी उतनी नहीं कर पाएगा। लेकिन सत्ता पक्ष ने एक बार फिर पिछले दो कार्यकालों की ही तरह निराश किया है, क्योंकि विपक्ष ने तो जनहित के मुद्दे उठाए लेकिन सत्ता पक्ष उनसे साफ बचता दिखा। अब देखते हैं कि आगामी सत्रों में विपक्ष किस तरह से अपनी भूमिका निभाता है। इस खबर में फिलहाल बस इतना ही। ऐसी तमाम राजनीतिक खबरों के लिए बने रहें और देखते रहें 4PM। धन्यवाद।